सुप्रभात बच्चों, ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का पुनः स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं के Hindi पाठ्य पुस्तक रिमझिम का पाठ पंद्रह, बिशन की दिलेरी का Bhag 3 पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, इसके पहले दो भागों में हमने जाना कि बिशन कर्नल दत्ता के फार्म हाउस की ओर जाने को निकलता है और तभी उसे गोलियों की आवाज़ सुनाई देती है और वह क्या देखता है कि शिकारी तीतरों का शिकार करने आए हैं। बिशन एक घायल तीतर की जान बचाने के लिए उन शिकारियों से बचता बचाता हुआ किसी भी तरह से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पिछवाड़े से घर के अंदर पहुंच जाता है। बच्चों, अब इसे आगे की कहानी हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। पार्ट पंद्रह, बिशन की दिलेरी। घायल तीतर घबराया हुआ था, इसलिए वह चुपचाप पड़ा रहा। तीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा कि अब बाहर चलकर देखना चाहिए, पर वह शिकारियों के सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, इसलिए उसने छत पर चढ़कर बैठना ठीक समझा। बच्चों, वो तीतर बहुत घायल हो गया था और वह बहुत ही शांत पड़ा हुआ था और बिशन उसको छुपाने के लिए सोच रहा था क्योंकि शिकारी उसके पीछे पीछे आ रहे थे और वह अब छत पर चढ़कर बैठने वाला था। बिना सीढ़ी के छत पर चढ़ना उसके लिए बहुत आसान काम था। वह अक्सर इस शेड की ढलवां छत के सहारे ऊपर चढ़ जाता था। बिशन लकड़ी के खंभे पर बंदर की तरह छलांग लगाकर लटक गया और ऊपर की ओर खिसकते खिसकते छत पर जा पहुंचा। बच्चों, क्योंकि बिशन हमेशा जाता था कर्नल दत्ता के फार्म हाउस, तो उसे छत पर चढ़ने की आदत पड़ गई थी और वह बिना सीढ़ी के ही ढलवा छत, ढलवा यानी जो ढालू होता है, जो बराबर नीचे की ओर होता है, ऊपर की तरफ से नीचे की ओर आता हुआ, तो इस प्रकार से वह छत पर बिना सीढ़ी के चढ़ जाता है और वह बंदर की तरह छलांग लगाते हुए छत पर पहुंच गया। खपरैल की ढलावदार छत थी, इसलिए वह चिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया ताकि वह किसी और को दिखाई न दे, लेकिन वह स्वयं सब कुछ देख सके। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं और उनको देखकर कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता ज़ोर-ज़ोर से भौंक रहा है।
बच्चों, आप लोग कभी गांव गए हैं? गांव में आप देखना कि खपरैल की, मतलब जो मिट्टी से बनी हुई खपरैल रहती है, उससे छत बनी रहती है। और ढलावदार मतलब जो ढालूदार हो, जो बराबर नीचे की ओर होता है, होता जाता है, तो उसे ढलावदार कहते हैं। तो खपरैल की जो ढलावदार छत थी, तो वहाँ से चिमनी, चिमनी जानते हो, छत के ऊपर जो चिमनी रहती है धुआं निकलने के लिए जो बनाई जाती है, तो उसके पीछे वह छुपकर बैठ गया ताकि वह सब कुछ देख सके, लेकिन बाकी और कोई उसको ना देख सके। अब शिकारी लोग कर्नल दत्ता के घर की तरफ ही आ रहे थे, तो जो उनका कुत्ता था वह ज़ोर ज़ोर से अजनबी को देख करके भौंकने लगा। कर्नल ने कुत्ते को डांटा, चुप रहो, पर वह ना माना। पिछले दोनों पांव पर खड़े हो वह उछलकर भौंकने लगा। वे दोनों शिकारी करीब आ गए तो कर्नल ने रौबदार आवाज़ में पूछा, कौन हो तुम, यहाँ किस लिए आए हो? साहब, हम शिकारी हैं, हर साल यहाँ शिकार के लिए आते हैं। बच्चों, कर्नल दत्ता अपने कुत्ते को चुप रहने के लिए बोलते हैं, लेकिन वह फिर भी लगातार दोनों दोनों पैरों पर खड़ा होकर उछलकर भौंक रहा था। किसी तरह से वह शिकारी उनके पास आ गए। तब कर्नल दत्ता ने उनसे पूछा कि तुम यहाँ किस लिए आए हो कि और तुम कौन हो? तब शिकारी बोलते हैं कि हम लोग हर साल यहाँ शिकार के लिए आते हैं। अच्छा, तो तुम ही लोगों की गोलियों की आवाज़ें गूंज रही थी सुबह से। जी हाँ, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं। सरपंच माधो सिंह भी हमें जानता है। तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो? कर्नल ने मजाक सा उड़ाते हुए कहा। जी हाँ, तीतर भी मार लेते हैं कभी कभी। बच्चों, अब कर्नल दत्ता को उन शिकारियों पर गुस्सा आ रहा था और वह बोले कि तुम ही लोग थे जिनकी गोलियों की आवाज़ सुबह से सुनाई दे रही थी। तब वे शिकारी कहने लगे कि सरपंच जो माधो सिंह हैं वो उसको हम जानते हैं और हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं। तब कर्नल दत्ता उनको डांटते हैं कि तुम लोग, तुम ही लोग हो जो हर साल तीतरों का शिकार करते हो। उस पर भी शिकारी क्या बोलते हैं कि हम लोग तीतर भी मार लेते हैं कभी-कभी।
अभी अभी एक लड़का हमारे शिकार तीतर को लेकर आपके यहाँ आ छिपा है, हम उसे ही ढूंढ रहे हैं। अच्छा, तो तुम जो इतने सारे तीतर मारते हो उनका क्या करते हो? कर्नल साहब ने पूछा। सीधी सी बात है साहब, खाते हैं, दूसरे शिकारी ने जवाब दिया। बच्चों, अब शिकारी पूछ पूछ रहे हैं कि जो बिशन आया था तो उसके बारे में पूछता है कि हमारा जो शिकार है उसको लेकर के एक बच्चा इधर आया है, तो उसके बारे में पूछता है कि हम उसे ढूंढ रहे हैं कि वो यहाँ आकर तो नहीं छुपा है। तो उसके बाद भी कर्नल साहब क्या बोलते हैं कि तुम इतने सारे तीतर का मारते हो, उसका क्या करते हो? तब शिकारी जवाब देते हैं कि वे उसे मार करके खा जाते हैं। फिर कुछ रुक कर बोला, अब तो उस लड़के को ढूंढवा दीजिए साहब, वह इधर ही कहीं छुप गया है। कर्नल दत्ता ने उनकी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया और गुस्से से कहा, कैसे हो तुम लोग, हर साल आकर इतने तीतर मार डालते हो। अब शिकारी को अब धैर्य नहीं था और वह बोलने लगा कि उस लड़के को जल्दी ढूंढवा दो, लेकिन कर्नल दत्ता उनकी बात पर कोई ध्यान नहीं देते और उसे डांटते हुए गुस्से में बोलते हैं कि तुम लोग हर साल इस तरह से क्यों मार देते हो तीतर को, कुछ को खा लेते हो और बाकी को घायल करके यहाँ तड़प तड़प कर मरने के लिए छोड़ जाते हो। जब फसल कटती है तब ढेरों मरे हुए तीतर मिलते हैं। कर्नल दत्ता की बात सुनकर वे दोनों कुछ घबरा गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कर्नल इस तरह उन्हें डांट देंगे। कर्नल साहब उन्हें डांटते ही जा रहे थे कि तुम लोगों के कारण बहुत सारे तीतर हर साल मर जाते हैं, कुछ तो तुम लोग खाते हो लेकिन बाकी जो फसल के बीच में रहती है वो लोग तड़प तड़प करके मर जाते हैं। और कर्नल दत्ता को इस बात से बहुत दुख था, इसलिए वे उस पर नाराज़ थे। और कर्नल दत्ता की बात सुन करके वो दोनों शिकारी कुछ घबरा गए थे, क्योंकि उनको ऐसा नहीं था कि कर्नल दत्ता उनको इस प्रकार से डांटेंगे। कर्नल दत्ता ने उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा, आगे बोले, पक्षियों को मारने और उससे ज़्यादा उन्हें घायल करके छोड़ जाने में तो कोई बहादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहाँ से जा सकते हो, यहाँ तुम्हारा कोई तीतर वीतर नहीं है।
अब जाते क्यों नहीं, खड़े क्यों हो? बिशन चिमनी के पीछे से सब देख और सुन रहा था। बच्चों, अब कर्नल दत्ता उनको और डांटते हुए बोलते हैं कि पक्षियों को मारना क्या उन्हें और उन्हें घायल करना कोई बहादुरी का काम तो नहीं है। अब तुम लोग जा सकते हो यहाँ से। इस प्रकार से कर्नल दत्ता उसको बाहर बाहर भगा देते हैं, उनको भेज देते हैं कि यहाँ कोई तीतर वीतर नहीं है, अब तुम लोग जा सकते हो। और ये सब कौन देख रहा था? बिशन चिमनी के पीछे से सब देख रहा था और सुन रहा था। वे दोनों शिकारी बिना कुछ बोले मुड़े और वापस चले, चल दिए। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से दवाई छिड़कने वाली मशीन लाने को कहा। तभी बिशन छप्पर से सेट पर होता हुआ नीचे कूद पड़ा। उसने तीतर को उठा लिया और घर में घुसते ही मालकिन को पुकारने लगा। बहू जी, बहू जी, जल्दी आइए, यह बहुत जख्मी है, आकर इसे देखिए। बच्चों, कर्नल दत्ता उन दोनों शिकारियों को इतना डांटते हैं कि वो लोग बिना कुछ बोले और उनको वापस देखे हुए वापस चले जाते हैं और वह गुलाब चंद से दवाई छिड़कने वाली मशीन लाने को कहते हैं। इतने में ही बिशन क्या होता है, जो छप्पर में बैठा रहता है चुपचाप छुप करके, वह सामने आ जाता है और मालकिन को पुकारता है। वह मालकिन को बहू जी के नाम से पुकारता था। तो वह बोलता है, बहू जी जल्दी आइए, यह जो तीतर है वो क्या है, जख्मी। जख्मी यानी घायल, जिसको चोट लगी रहती है, घाव लगा हुआ होता है, तो उसे देखो। बिशन की आवाज़ सुनकर कर्नल दत्ता भी अंदर जा पहुँची और बोले, अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था? क्या करता बाबूजी, इसे बहुत चोट लगी है, अगर मैं ना लाता तो यह मर जाता। अब तू इसका क्या करेगा? इसे पालूंगा बाबूजी, बिशन ने कहा। कर्नल साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने घायल तीतर को देखा। उसका एक पंख टूट गया था, शायद ही वह उड़ सके। अब बिशन की आवाज़ सुनकर कर्नल दत्ता भी देखने आ गया कि क्या हुआ और बोलते हैं कि तीतर को चुराने वाला लड़का तू ही था। तब वह बोलता है कि इसको चोट लगी है और अगर मैं इसे नहीं लाता तो यह मर जाता। इस पर कर्नल दत्ता मुस्कुरा उठते हैं और ध्यान से देखते हैं कि तीतर का एक पंख टूट गया था, जिसके कारण वह उड़ नहीं पाता।
जाओ, दवाइयों का बक्सा लेकर आओ। बिशन दौड़कर बक्सा ले आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, फिर दवाई लगा दी। पंख को फैलाकर टेप लगा दिया ताकि वह ज़्यादा हिले डुले नहीं। फिर उन्होंने बिशन से कहा, अब वह जो कर्नल दत्ता थे वो बिशन को बोलते हैं कि जाकर बक्सा ले आओ। फर्स्ट एड बॉक्स के बारे में आप लोग जानते हो बच्चों, जो जिसमें प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स भी कहते हैं उसे हिंदी में। तो उसमें क्या होता है कि सभी दवाइयाँ रहती हैं जो हम चोट वोट लगने पर तुरंत उसका उपयोग कर सकते हैं। तो फिर कर्नल दत्ता ने बॉक्स मंगवाया और फिर तीतर में, तीतर के जख्म को साफ करके उसमें टेप लगाया उसके पंख में। फिर उन्होंने बिशन से कहा, बिशन, अगर तुम इसे इस गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो यह जल्दी ठीक हो जाएगा। तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया ले आई और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, इसे रोज़ दलिया भी खिलाना बिशन, तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। तब तो यह बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा, कर्नल ने हंसते हुए कहा। अब कर्नल दत्ता उसका दवाई लगाए, पट्टी बांधे तीतर का और उसे बताते हैं कि अगर इसके पंख पे गेंदे के पत्तों का, इसको गेंदे के पत्तों का रस पिलाओगे दो तीन बार एक दिन में तो वह ठीक हो जाएगा जल्दी से। और बहू जी बताती हैं कि उसको दलिया बहुत पसंद रहता है तीतर को, तो तुम रोज़ इसको दलिया खिलाना। और कर्नल दत्ता हंसते हुए बोलते हैं कि अगर इस प्रकार से इसकी देख रेख करेगा बिशन तो हमेशा बिशन के पीछे पीछे ये तीतर घूमते रहेगा। अच्छा बिशन, तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है? बहू जी ने पूछा। बिशन ने अपने हाथों को मुंह पर रखकर तीतर की आवाज़ निकाली, quack quack quack. Colonel Dutta ठहाका मारकर हंस पड़े। बहू जी भी मुंह पर पल्लू रखकर हंसने लगी। बिशन भी हंसता हुआ हिरन की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहां से अपने घर की ओर भाग चला। अब जो बहू जी थी, बहू जी मतलब जो कर्नल दत्ता की पत्नी थी, उन्होंने पूछा कि तीतर कैसे आवाज़ निकालता है, कैसे बोलता है। तब बिशन तीतर की आवाज़ का नकल उतारता है और उसकी आवाज़ निकालता है। इस पर बहू जी हैं वह क्या करती हैं, पल्लू रखती हैं हाथ मुंह पे और हंसने लगती हैं।
और बिशन बिशन भी हंसने लगता है, कर्नल दत्ता भी खुश हो जाते हैं और सभी इस प्रकार से तीतर को बचाने में सफल हो जाते हैं और बिशन हंसता हुआ अपने घर की ओर चले जाता है। तो बच्चों, उम्मीद है कि ये पाठ आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इससे संबंधित प्रश्नोत्तर आपको भेजे जाएंगे, जिसे आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में साफ अक्षरों में लिखेंगे। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक ध्यान से वीडियो को देखें और पाठ का पठन भी करें। धन्यवाद बच्चों।